हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अपने चैनल Share मार्केट Prosperity में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Share मार्केट Prosperity को दबाइए बेल आइकन को, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो समय पर देखने को मिल सकेंगे। सो फ्रेंड्स, अब हम आगे अपने मेन पेज पे हम बात करने वाले mercury metals कंपनी के बारे में। कंपनी जो है एक साल पहले भी काफ़ी अच्छा फिफ्टी वीक हाई लगाते हुए दिखी थी, अब फिर से कंपनी ने ब्रेकआउट लिया है और काफ़ी अच्छा आउट परफॉर्म करने की तरफ बढ़ चुकी है। सो फ्रेंड्स, अभी जो कंपनी का जो प्राइस है वो 20.21 का है और साथ ही साथ जो पाँच दिन की बढ़ोतरी है वो 21% की, एक महीने में 67% की रिटर्न दे चुके हैं, एक साल में लगभग 2000% यानी कि 2200 गुना, वो 22 पर, पर गुना कर चुकी है लोगों का रिटर्न, और पाँच साल में 5000% यानी कि 58 गुना कर चुकी है कंपनी लोगों का रिटर्न। सो फ्रेंड्स, कंपनी करती क्या है और क्या है कंपनी के लिए आगे फ्यूचर, उस पर हम डिस्कशन कर लें। इस पेज पे हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, mercury metals के बारे में। कंपनी क्या करती है, is engaged in a business of trading of ferrous and non ferrous metals. जो लोग पीसीएम और पीसीबी के होंगे उनको पता होगा कि फेरस और नॉन फेरस मेटल्स क्या होता है। सो फ्रेंड्स, कंपनी जो है मार्केट कैपिटल रखती है कितनी, 337 करोड़ की, बीस रुपये बीस पैसे पे कंपनी क्या कर रही है, करंट प्राइस पे ट्रेड कर रही है। साथ ही साथ हाई जो है वो आप आज ही का है और लो जो है वो पिचासी पैसे का है। स्टॉक पी 992 है, बुक वैल्यू 2.93 है, डिविडेंड यील्ड कुछ नहीं देती है। रोज जो है काफ़ी अच्छा है, अट्रैक्टिव है रोज फ्रेंड्स 25.8 का है और आर ओ ई भी अच्छा है। फेस वैल्यू 1 की है। कंपनी ने बीच में काफ़ी आउट परफॉर्म दिखाया था, पर रिजल्ट की अगर बात करें तो रिजल्ट पे देख लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट और क्वार्टरली रिजल्ट्स में क्या है। रिजल्ट्स में सेल्स डबल हुई है फ्रेंड्स कंपनी की और एक्सपेंसेस भी डबल हो चुके हैं, जो कि जायज़ सी बात है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है 0.08 का है। सो फ्रेंड्स, साथ ही साथ हम देख लेते हैं कंपनी का जो प्रॉफिट लॉस है उस मार्च में कितना है। अभी 23 में खैर क्लियर होगा, पर अभी देख लेते हैं मार्च में 0.28 का था। सो जो कि इस कंपनी के हिसाब से थोड़ा ठीक ठाक है, इस वजह से ही शायद। पर हम एक बार प्रमोटर होल्डिंग को देखे बिना कैसे बोल देंगे कुछ। सो फ्रेंड्स, प्रमोटर होल्डिंग जो है आपको दिख रहा है कि सितंबर तक की, दिसंबर की आपको प्रमोटर होल्डिंग दिख ही नहीं रही है इसमें। सो क्लियर आपको दिख भी, आप देख भी सकते हैं कि प्रमोटर होल्डिंग जो है पहले बढ़े ही थी 65 तक, 49 से लेके, और फिर उसको फिर से घटा दिया गया था सितंबर में 62 पे। सो प्रमोटर ने पहले होल्डिंग बढ़ाई और फिर होल्डिंग क्या की, घटा दी। सो अब जो दिसंबर का क्वार्टर है, जिस तरीके से इसमें बढ़ोतरी हो रही है, मुझे लगता है कि दिसंबर में प्रमोटर्स ने क्या किया है, अपनी होल्डिंग को ग्रोथ किया है। फ्रेंड्स, कंपनी जो है कॉमर्शियल सर्विसेज सप्लाई करती है फेरस और नॉन फेरस की मैन्युफैक्चरिंग करते हुए। साथ ही साथ कंपनी का जो वॉल्यूम है 2,24,000 तक का लग चुका है आज की डेट में। सो फ्रेंड्स, अभी जो कंपनी में जो होल्डिंग है वो तो बड़े बड़े दिग्गज ऑपरेटर की जो उसको ऑपरेट करते हैं उनकी कोई डिटेलिंग है नहीं 2022 के बाद से इस वेबसाइट पे। सो फ्रेंड्स, अभी हम चल लेते हैं अपने टेक्निकल एनालिसिस की तरफ। तो डे आर एस आई जो है 83.8 का है और एम एफ आई जो है 95.3 का है। कंपनी अभी ग्रोथ दिखा रही है और थोड़े दिन और ग्रोथ दिखा सकती है शायद, may be few week. So friends, MACD जो है ए टी आर का अच्छा है और डे और ए डी एक्स भी काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव है और डे आर ओ सी 276 जो कि काफ़ी अच्छे लेवल पे है। सो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कंपनी में आप कोई फ्रेश बाइंग लेना चाहता है तो अपने रिस्क पे अपने ही एनालिसिस करने के बाद ही ले, क्योंकि मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ। सो फ्रेंड्स, मेरा जो था ये सिर्फ पर्पस था आपके नज़रों में ये शेयर आए और आपको क्या लगता है आप खुद डिसाइड कीजिए। एंड आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और साथ ही साथ शेयर कीजिए वीडियो को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फैमिली को। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही and we will meeting soon in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।